नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज जो है वो 23 मई 2020 तारीख है। आज के संबंध में क्या सभी न्यूज़ है, चलिए बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली न्यूज़ है कि आवेदन से जो वंचित हैं उन्होंने दिया धरना। यहाँ पर 69,000 जो शिक्षक भर्ती हैं उसमें मोबाइल नंबर बदलने के कारण आवेदन से वंचित जो दर्जनों अभ्यर्थी हैं उन्होंने शुक्रवार को शिक्षा निदेशालय स्थित बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय के बाहर धरना दिया। उनमें से कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी थे जिनके लिखित परीक्षा के आवेदन पत्र में गलत सूचनाएँ जो है वो भर गई थीं। इन अभ्यर्थियों की मांग है कि हलफनामा लेकर फॉर्म की गलती सुधारने का अवसर दिया जाए, जैसे कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ जो शिक्षक भर्ती है उसके दौरान किया गया था। इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है कि मऊ के पंकज कुमार के लिखित परीक्षा के फॉर्म में अंकित मोबाइल नंबर स्थायी रूप से बंद हो गया है, इसके कारण दोनों फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि डेढ़ साल में मोबाइल नंबर जो है वो बदल गया है या खो गया है, लेकिन क्या सिर्फ इसके लिए किसी को भर्ती से बाहर किया जा सकता है? इसलिए जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं धरना किया जा रहा है। साइड में ये भी लिखा है अब तक एक दशमलव दस लाख से अधिक लोग जो है वो आवेदन कर भी चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो भी उस धरने की। अगली देखते हैं न्यूज़, फॉर्म में गलत अंक भरा तो रेस से हो जाएंगे बाहर। यहाँ पर भी 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर ही लिखा हुआ है कि ओएमआर के गलत गोले जो है वो भरने पर भी राहत नहीं। इसी के संबंध में यहाँ पर केस वन लिखा हुआ है, इसी प्रकार केस टू लिखा हुआ है। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन के विज्ञापन को दी चुनौती, इसके संबंध में भी यहाँ पर लिखा हुआ है। एक केस यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो चमनगंज कानपुर की चांदनी ने 69,000 शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा के फॉर्म में अपने स्नातक जो है उसका पूर्णांक 800 की बजाय 900 जो है वो लिख दिया है। अब परिणाम आने के बाद इसमें सुधार के लिए परेशान है। शिक्षा निदेशालय स्थित बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय में प्रत्यावेदन देकर जो है वो संशोधन का अनुरोध उन्होंने किया है। अगली न्यूज़ है गलत प्रश्नों के मामले में सुनवाई 28 मई को। तो इसमें लिखा है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 69,000 जो अध्यापक की भर्ती परिणाम की आंसर की जारी होने के बाद कई प्रश्नों के गलत जवाब और कई कोर्स से बाहर के होने से उत्पन्न जो विसंगति हैं उनको लेकर जो दाखिल याचिका है उस पर सुनवाई 28 मई की तारीख को जो है वो लगाई है। इसी के संबंध में यहाँ पर लिखा गया है। अगली न्यूज़ है आवेदन में संशोधन की जो मांग है वो नामंजूर। ऊपर वाला जो आवेदन में संशोधन है उसी को लेकर यहाँ पर भी जो है वो बताया गया है। और हाई कोर्ट में 28 को सुनवाई ऊपर वाले पॉइंट में मैंने बता दिया। अगली न्यूज़ है कि UP Board मूल्यांकन जो है उसका कार्य अंतिम चरण में है। तो यहाँ पर UP Board की जो उत्तर पुस्तिकाएं उसको लेकर यहाँ पर लिखा गया है। अगली न्यूज़ है फॉर्म में गलत अंक भरे तो रेस से हो जाएंगे बाहर। ऊपर वाली न्यूज़ में मैंने ये चीज़ बताई। एसएससी की परीक्षा पर 1 जून को होगा फैसला। इसके संबंध में यहाँ पर बताया गया है कि 1 जून को जो है वो फैसला लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि 31 मई को चौथे चरण का जो लॉकडाउन है उसकी अवधि जो है वो पूरी हो जाएगी।
अगली न्यूज़ है, बगैर परीक्षा प्रमोट करने की मांग पर अड़े छात्र। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जो है वो जो बगैर परीक्षा प्रमोट करने की मांग है उसको लेकर थमने का नाम नहीं ले रही है, उसी के संबंध में यहाँ पर जो है वो लिखा गया है। अगली न्यूज़ है, ऑनलाइन परीक्षा शुरू। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ की जो परीक्षाएं वो 16 जुलाई से जो है वो होंगी। इससे पहले संबंधित संस्थान सेशनल परीक्षाएं जो है वो कराती हैं। तो आप कह सकते हैं कि काफ़ी जगह ऑनलाइन परीक्षाओं को लेकर भी जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। अगली न्यूज़ है, परीक्षा विश्वविद्यालय की जो है उनमें अब होंगे बहुविकल्पीय सवाल। तो इस प्रकार के भी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि आप विश्वविद्यालयों में जो है वो देख पा रहे हैं। तो इस प्रकार अन्य जो क्षेत्र हैं उनमें भी आपको ये चीज़ देखने को मिल सकती है। अगली न्यूज़ की तो नियुक्ति के दो वर्ष के भीतर जो है वो करना होगा ब्रिज कोर्स। तो यहाँ पर एनसीटीई ने जो बीएड वाले हैं उनके लिए यहाँ पर लिखा है, नई गाइडलाइन जारी की है कि इसके अनुसार परिस्थिति जो विद्यालय उनको बच्चों को पढ़ाने के लिए बीएड करने वालों को नौकरी पाने के दो वर्ष के भीतर छः महीने का ब्रिज कोर्स जो है वो करना होगा। इससे पहले अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में जो बीएड वालों की भर्ती नहीं होने से कोई प्रशिक्षण जो है वो नहीं दिया गया था, परंतु इस बार जो है ये दिया जाएगा। अगली भी न्यूज़ इससे रिलेटेड है कि नियुक्ति के दो वर्ष के भीतर करना होगा ब्रिज कोर्स। और बात कर लेते हैं अपनी अगली और लास्ट न्यूज़ की कि डीएलएड कोर्स को दी गई मान्यता। तो इसमें लिखा गया है, कानपुर देहात से न्यूज़ है कि आखिरकार शिक्षा का अधिकार कानून के तहत जिन तेरह लाख अप्रशिक्षित जो शिक्षक हैं उन्होंने एनआईओएस से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का कोर्स किया था, उन्हें अब एनसीटी ने भी जो है वो मान्यता दे दी। अब ये कोर्स करने वाले शिक्षक भी पूरे देश में निकलने वाली प्रत्येक शिक्षक भर्ती में आवेदन जो है वो कर सकेंगे। और पटना उच्च न्यायालय का जो फैसला था उसके संबंध में भी जो मैंने बताया था वो भी यहाँ पर जो है वो लिखा गया है। तो यही थी हमारी आज की ओवरऑल न्यूज़। आज को में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक अवश्य कीजिएगा। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.